क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, बोलता है पौधे नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। जो प्लैनेट होते हैं ये आपकी नाइट्रोजन जो है कि किसके रूप में ग्रहण करते हैं? ऑक्सीजन के रूप में, नाइट्रेट के रूप में, कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। पौधे जो होते हैं नाइट्रोजन नाइट्रेट के रूप में धारण करते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। फिर से बता रहा हूँ, टेलीग्राम ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, आपसे आपको पीडीएफ वहीं पर मिलेंगी। क्वेश्चन नंबर दो है, पादपों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन होता है। पादपों, यहाँ पादप की बात हो रही है पौधों की, तो पौधों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन जो होता है किसके द्वारा आपका होता है? फ्लोएम विधि द्वारा, जाइलम द्वारा, नाइट्रोजन द्वारा या फिर ऑक्सीजन द्वारा। पौधों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन जो है किसके द्वारा होता है? जाइलम द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, पौधों में या पादपों में बना खाद्य पदार्थ पौधों के विभिन्न अंगों पर पहुंचता है। जो पौधे होते हैं या फिर पादप होते हैं, इनका जो खाद्य पदार्थ बना होता है ये पौधों के विभिन्न अंगों पर पहुंचता है किसके द्वारा? फ्लोएम द्वारा, जाइलम द्वारा, नाइट्रोजन द्वारा या फिर ऑक्सीजन द्वारा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। फ्लोएम द्वारा जो है पादपों में खाद्य पदार्थ पौधों के विभिन्न अंगों में पहुंचता है। क्वेश्चन नंबर चार है, किस यंत्र द्वारा तने की वृद्धि दर मापी जाती है? जो तना होता है इसकी वृद्धि दर किसके द्वारा मापी जाती है? ऑप्शन आपके हैं ऑटोमीटर, ऑक्सीनोमीटर, ऑक्सीरोमीटर या इनमें से कोई नहीं। जो आपके तने होते हैं इनकी वृद्धि दर जो है किसके द्वारा मापी जाती है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। किसके द्वारा? ऑक्सीनोमीटर द्वारा मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, आत्महत्या की थैली कहा जाता है। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? Called suicide bag. Suicide bag किसे कहा जाता है? राइबोसोम, लाइसोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया या फिर उपभोक्ता सभी। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, लाइसोसोम की खोज किसने करी थी? लाइसोसोम की खोज जो है किसने करी थी? Christian de Duve, Einstein, Lamarck या फिर लिमोजिन। लाइसोसोम की खोज किसने करी थी? इसे आत्महत्या की थैली कहा जाता है। तो 1958 के लगभग आसपास जो है डी डुबे ने जो है क्रिश्चियन डी डुबे ने जो है लाइसोसोम की खोज करी थी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, प्रोटीन की फैक्ट्री कहलाती है। किसको प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? What is the protein factory called it? Ribosome, lysosome, mitochondria, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, प्रोटीन का संश्लेषण होता है। जो प्रोटीन होता है इसका संश्लेषण किसके द्वारा होता है? राइबोसोम द्वारा, लाइसोसोम द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा या इनमें से कोई नहीं। प्रोटीन का संश्लेषण जो है राइबोसोम द्वारा होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है। क्वेश्चन है, डीएनए की खोज किसने करी थी? Who discovered the DNA? Option आपके वॉटसन एवं क्रिक, वॉटसन एवं डी डुबे, डी डुबे एवं क्रिक या इनमें से कोई नहीं। डीएनए की खोज किसने करी थी? वॉटसन एवं क्रिक ने करी थी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, डीएनए और आरएनए होते हैं। जो डीएनए और आरएनए होते हैं ये क्या होते हैं? न्यूक्लिक अम्ल होते हैं, अमीनो एसिड होते हैं, ए भी दोनों होते हैं, इनमें से कोई नहीं होता। सबसे पहले आपको डीएनए और आरएनए की फुल फॉर्म होनी पता होनी चाहिए। तो डीएनए जो होता है ये आपका डाई Oxy di oxy ribo ribose nucleic, ठीक है, न्यूक्लिक एसिड होता है। और साथ में आरएनए जो होता है आपका क्या होता है, राइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है। और अगर आपने ध्यान से वीडियो देखी होगी खान सर की, तो आपको उन्होंने बताया है जो कोरोना होता है आपका, ठीक है, कोरोना होता है ये डीएनए पर नहीं काम करता, ये आरएनए पर काम करता है, इसीलिए जो है ये ज्यादा फैलता है और ज्यादा ये हानिकारक होता है, ठीक है। और इसे खोजने या फिर इसकी दवा बनाने में उतना टाइम लगा था। यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, न्यूक्लिक अम्ल होते हैं जो डीएनए और आरएनए होते हैं, ये न्यूक्लिक अम्ल आपके होते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल दिया था। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? वॉटसन एवं क्रिक, वॉटसन एवं डी डुवे, डी डुवे एवं क्रिक या इनमें से कोई नहीं। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल जो है ये भी किसने दिया था? वॉटसन एवं क्रिक ने दिया था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, मधुमेह रोग होता है। मधुमेह रोग जो है ये डायबिटीज आपकी होती है। जो डायबिटीज होती है ये किसके द्वारा होती है? न्यूक्ल न्यूक्लिक अम्ल कमी के कारण, अमीनो एसिड के कमी के कारण, इंसुलिन की कमी के कारण या इनमें से कोई नहीं। तो मधुमेह रोग जो है आपका इंसुलिन की कमी के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, इंसुलिन की खोज किसने करी थी? Who discovered the insulin? Option आपके हैं वेटिंग एवं वेस्ट, वॉटसन एवं वेस्ट, वॉटसन एवं डी डुवे या इनमें से कोई नहीं। डीएनए की खोज, माफ करें, इंसुलिन की खोज किसने करी थी? बैटिंग एवं वेस्ट ने जो है, आपको बता चुका हूं, बैटिंग नाम पहले बता चुका हूं क्योंकि मैक्सिमम आपके एग्जाम में बैटिंग पूछता है, तो इंसुलिन की खोज है बैटिंग एवं वेस्ट ने करी थी, ठीक है। बैटिंग करता है, ठीक है। अब याद किस तरह से रखते हो? बैटिंग यानी एक बंदा बैट कर रहा है, ठीक है, बैटिंग कर रहा है और उसने अपना बेस्ट स्कोर बनाया। मैं बैटिंग कर रहा हूं, ठीक है, मान लो मैं बैटिंग कर रहा हूं, मैंने अपना बेस्ट स्कोर बनाया, तो बैटिंग में बेस्ट स्कोर, बैटिंग में बेस्ट स्कोर इंसुलिन, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इंसुलिन की उत्पत्ति शरीर के किस भाग से होती है? जो इंसुलिन होता है ये कहां से स्रावित आपका या फिर इसकी उत्पत्ति जो है कहां से होती है? यकृत, अस्थिमज्जा, अग्नाशय या फिर प्लीहा। अब पेनक्रियास कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इंसुलिन की उत्पत्ति जो है अग्नाशय में होती है और अग्नाशय को इंग्लिश में पेनक्रियास कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पेप्सिन एक उदाहरण है। Pepsin is a example for protein, hormone, enzyme या इनमें से कोई नहीं। अब इंग्लिश के लिए वालों के लिए प्रोटीन भी पता है, हार्मोन भी पता है, एंजाइम भी पता है, सभी इंग्लिश में सेम ही रहेंगे। तो जल्दी से बताइए जो आपका पेप्सिन होता है ये किसका उदाहरण होता है? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, एंजाइम का उदाहरण होता है पेप्सिन। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने है, दूध में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? Which vitamin is not found in milk? Milk में कौन सा विटामिन नहीं पाया जाता? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या इनमें से कोई नहीं।
दूध में कौन सा विटामिन बी नहीं पाया जाता? तो option number C vitamin C जो है दूध में नहीं पाया जाता। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, टॉक्सिन ए प्रकार का होता है। The toxin is a type of the toxin होता है, ये ए प्रकार का क्या होता है? प्रोटीन, हार्मोन, एंजाइम या फिर जहरीला पदार्थ। आपने अगर मूवी देखी होगी तो मूवी में आपका जो है जो आत्महत्या करते हैं, ठीक है, आत्महत्या करते हैं तो उनके पास एक बोतल रखी होती है, ठीक है, इस प्रकार से शीशे की बोतल रखी होती है, उस पर लिखा क्या होता है, उस पर लिखा होता है, ठीक है, उसके ऊपर क्या लिखा होता है, टॉक्सिन लिखा होता है। तो आपको पता लग गया क्या होता है, टॉक्सिन जो एक जहरीला पदार्थ आपका होता है जो हमारे शरीर के लिए हानिकारक होता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, प्लाज्मोडियम परजीवी होता है। जो प्लाज्मोडियम होता है ये किसका परजीवी आपका होता है? बुखार का, मलेरिया का, हैजा का या इनमें से कोई नहीं। प्लाज्मोडियम परजीवी होता है मलेरिया का। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, मलेरिया का परजीवी होता है प्लाज्मोडियम। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मलेरिया रोग का वाहक होता है। जो मलेरिया रोग होता है ये किसके कारण आपका होता है ये आपको बताना है। सीसी मक्खी द्वारा, मादा एनफ्लिस मच्छर द्वारा, ए बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। मलेरिया रोग का वाहक होता है मादा एनफ्लिस मच्छर जो होता है ये मलेरिया रोग का वाहक होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। लास्ट क्वेश्चन इसी से रिलेटेड और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? मलेरिया रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which part the which part of body is affected by malaria? यकृत, प्लीहा, गुर्दे या फिर फेफड़े। तो याद रखें तिल्ली या फिर सप्लीन, यानी कौन सा प्लीहा जो होता है ये हमारे मलेरिया रोग से प्रभावित होने वाला अंग है। जल्दी से क्वेश्चन नंबर एक मोस्ट इंपोर्टेंट है, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? तो पहला मुस्लिम आक्रमणकारी पूछा जाए, इसने आक्रमण कब करा था? 1712 ईस्वी में जो है इसने भारत पर आक्रमण करा था, यानी 712 एडी में। ऑप्शन आपके हैं महमूद गजनी, महमूद बिन कासिम, फिरदौसी या इनमें से कोई नहीं। भारत पर आक्रमण करने वाला पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो मोहम्मद बिन कासिम था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। मोहम्मद बिन कासिम जो था ये पहला क्या था, मुस्लिम कारी था, इसने 712 ईस्वी में जो है भारत पर आक्रमण करा था। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, अरबों ने सिंध पर कब विजय पाई थी? जो अरब थे इन्होंने सिंध पर कब विजय पाई थी? 712, 720, 700, 715 या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बता दिया जो आपके मोहम्मद बिन कासिम था इसने 712 में जो है, ठीक है, 712 में क्या करा था, भारत पर आक्रमण करा था और अरब, ठीक है, ये अरब से आया था और सिंध पर इसने क्या करा था, 712 में विजय प्राप्त करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर तीन इंपॉर्टेंट है, जजिया कर का प्रचलन किया था। जो जजिया कर है ये मुख्य रूप से आपके मुगल वंश से पूछा जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जजिया कर का प्रचलन जो है किसने करा था। ऑप्शन आपके महमूद गजनी, मोहम्मद बिन कासिम या फिर फिरदौसी या इनमें से कोई नहीं। तो जजिया कर का प्रचलन जो है किसने किया था, मोहम्मद बिन कासिम ने करा था। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्की आक्रमणकारी कौन था? पूछा जाता है कि भारत पर आक्रमण करने वाला पहला तुर्की राजा या तुर्की शासक कौन था? मोहम्मद बिन कासिम, मोहम्मद गजनी, बलबन या फिर रजिया सुल्तान।
तो भारत पर आक्रमण करने वाला पहला तुर्की शासक या फिर तुर्की आक्रमणकारी जो था ये क्या था? मोहम्मद गजनी था, ठीक है, मोहम्मद गजनी था। अब याद रखें मोहम्मद गजनी का मुख्य जो इंपोर्टेंट था, इसने भारत पर आक्रमण क्यों करा था? सिर्फ लूट के लिए, ठीक है, लूटना जो था, ठीक है, धन लूटना जो था इसका इसका मुख्य रूप से क्या था, भारत में आक्रमण करने का मकसद था। क्वेश्चन नंबर पांच है, मोहम्मद गजनी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? इसके मोस्ट इंपोर्टेंट पहला आक्रमण सोमनाथ मंदिर और तीसरा इसका अंतिम आक्रमण कौन था, ये तीनों आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तीनों आपको बताऊंगा। मोहम्मद बिन गजनी ने भारत पर पहला आक्रमण कब करा था? एक हजार ईस्वी में करा था। Option number B, option number A बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। टोटल आक्रमण करा पूछा जाए तो सत्रह बार जो है इसने भारत पर आक्रमण करा था, यानी सत्रह बार इसने भारत को लूटा था। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, मोहम्मद गजनी द्वारा सोमनाथ मंदिर लूटा गया था। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है सोमनाथ टेम्पल जो है ये वर्तमान में भारत के किस राज्य में स्थित है। मोहम्मद गजनी ने सोमनाथ मंदिर को किस वर्ष लूटा था? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, एक हजार पच्चीस ईस्वी ने जो है सोमनाथ मंदिर को लूटा था मोहम्मद गजनी ने। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, मोहम्मद गजनी का अंतिम भारतीय आक्रमण कहां पर या फिर किस सन में करा था? मोहम्मद गजनी ने भारत पर अंतिम आक्रमण किया था एक हजार, एक हजार सताईस, एक हजार पचपन या फिर एक हजार पच्चीस में। तो एक हजार से लेकर एक हजार सताईस तक जो है सतारह आक्रमण करे थे किसने? गजनी ने। इसमें मुख्य रूप से आपका सोमनाथ मंदिर जो था ये सबसे ज्यादा लूटा गया था और इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था? मोहम्मद गजनी, मोहम्मद बिन कासिम, फिरदौसी या इनमें से कोई नहीं। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर रहेगा, मोहम्मद गजनी जो था ये सुल्तान की उपाधि करने वाला पहला शासक था। ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, फिरदौसी और उतवी किसके दरबार में थे? फिरदौसी जो थी इन्होंने एक बुक लिखी थी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, और उतवी जो है ये किसके दरबार में आपके रहते थे? मोहम्मद गजनी, मोहम्मद बिन कासिम, इल्तुतमिश या इनमें से कोई नहीं। यार लास्ट ऑप्शन आप बलबन भी ले सकते हो, ठीक है। तो आपको दो बातें याद रखनी है, जो आपका फिरदौसी जो था ये एक प्रकार का क्या था, कवि था, और उतवी जो था ये क्या था, एक इतिहासकार था, ठीक है, इतिहासकार था। यानी फिरदौसी कवि था और उतवी जो था ये क्या था, इतिहासकारी था। ये किसके शासनकाल में थे आपके? मोहम्मद गजनी के शासनकाल में आपके रहते थे। यानी ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। शाहनामा के लेखक कौन है? Who is the author of Shahnama? तो याद रखना है फिरदौसी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। फिरदौसी द्वारा जो है कौन सी बुक लिखी गई थी? शाहनामा लिखी गई थी। अब कौन सी भाषा में लिखी गई थी? फारसी भाषा में ये लिखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अलबरूनी भारत में किसके साथ आया था? जो अलबरूनी है इसे जो है दूसरे नाम से भी जाना जाता है अबू रेहान। अलबरूनी या फिर अबू रेहान जो है भारत में किसके साथ भारत, माफ करें, किस शासक के साथ जो है भारत आया था?
ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। मोहम्मद गजनी द्वारा जो है अलबरूनी या फिर अबू रहमान जो है भारत आया था। कौन सी सदी में आया था? ग्यारहवीं सदी के लगभग, ठीक है, ग्यारहवीं सदी के लगभग जो है ये भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब अलबरूनी में क्यों करवाया? अलबरूनी से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाता है और यहां से क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? फिरदौसी, उतवी, अलबरूनी या फिर इनमें से कोई नहीं। फिरदौसी आपको पता है क्या था? कवि था। उतवी जो था ये क्या था? इतिहासकार था। और अलबरूनी की बात करें तो अलबरूनी ऐसा व्यक्ति था जिसने भारत के जो पुराण थे, ठीक है, जो आपके पुराण थे उनका क्या करा था? अध्ययन करा था मुस्लिम ने, ठीक है। ये पहला मुस्लिम था जिसने पुराणों का अध्ययन करा था। अब इसने एक पुराणों की बुक लिखी थी, वो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे। किताब उल हिंद, किताब उल हिंद के लेखक कौन है? तो किताब उल हिंद से आपको याद रखना है जो पुराणों का अध्ययन करा था, ठीक है, जो आपका अलबरूनी था, ठीक है, अलबरूनी था, इसने पुराणों का अध्ययन करा था, तो इसे जो है, ठीक है, इन पुराणों के अध्ययन को इसने एक बुक में लिखा था, किताब उल हिंद, ठीक है। तो पूछे कि पुराणों का अलबरूनी द्वारा पुराणों के अध्ययन द्वारा लिखी गई बुक कौन थी? तो आपकी थी किताब उल हिंद। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर आपका रहेगा, किसने लिखी थी? आपकी किताब उल हिंद अलबरूनी ने लिखी थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत में मुस्लिम सम्राट का साम्राज्य का, माफ करिए, मुस्लिम साम्राज्य का संस्थापक कौन था? मुस्लिम एम्पायर जो आपको बताना है भारत में किसके द्वारा स्थापित की गई थी? मोहम्मद गौरी, मोहम्मद गजनी, इल्तुतमिश, फिर कुतुबुद्दीन ऐबक। तो मुस्लिम साम्राज्य को स्थापना करने का श्रेय किसे जाता है? मोहम्मद गोरी को जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तेराइन द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गोरी ने हराया था। तो तेराइन के आपके दो युद्ध हुए थे ग्यारह सौ ग्यानवे ग्यारह सौ बानवे में, ये पहला और ये दूसरा, दोनों आपके मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुए थे। पहले युद्ध में आपके चौहान जीते थे, याद रखें, पहले युद्ध में चौहान जीते थे और दूसरे युद्ध में गोरी आपका जीता था। तो बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आंसर आपको पता लग चुका है। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने है, ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी के चंदावर युद्ध में मोहम्मद गोरी ने हराया था। ग्यारह सौ चौरानवे में आपका मोहम्मद गोरी के साथ है किसका युद्ध हुआ था? चंदावर का युद्ध राजा जयचंद के साथ। राजा जयचंद के साथ जो है मोहम्मद गोरी का ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर का युद्ध हुआ था, जिसमें आपका कौन हार गया था? जयचंद हार गया था। अब याद रखें जयचंद था कौन? जयचंद था ये पृथ्वीराज चौहान का ससुर था। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, अब आप करें सत्रह है, दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कौन था? जो दिल्ली हम वर्तमान में जानते हैं इसे स्थापना करने वाला शासक कौन था? दिल्ली सल्तनत का संस्थापक कौन था? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, इल्तुतमिश द्वारा जो है दिल्ली सल्तनत की स्थापना करी गई थी। अब इल्तुतमिश से आपको एक याद बात याद रखनी है, किसका दास था, ठीक है, इल्तुतमिश था किसका दास था? मोहम्मद गोरी का दास था, ठीक है, माफ करिए, इल्तुतमिश था यह मोहम्मद गोरी का क्या था?
दास था। तो इसीलिए जो है दास या फिर गुलाम वंश की स्थापक किसे माना जाता है? गुलाम वंश का स्थापक माना जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। क्वेश्चन नंबर अठारह बता चुका हूं, गुलाम या दास वंश की स्थापना किसने करी थी? तो दास कौन था? इल्तुतमिश आपका किसका दास था? मोहम्मद गोरी का दास था। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट रहेगा। इल्तुतमिश ने गुलाम वंश या फिर दास वंश की स्थापना करी थी। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, दिल्ली सल्तनत की प्रथम राजधानी क्या थी? अब ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट मुझे लगता है कि दिल्ली सल्तनत की पहली प्रथम राजधानी क्या थी? फर्स्ट कैपिटल ऑफ दिल्ली सल्तनत लखनऊ, कोलकाता, लाहौर या फिर चित्तौड़गढ़। याद रखें जो मुस्लिम थे, ठीक है, मुस्लिम ने दिल्ली सल्तनत की स्थापना करी थी, इन्हें जो था, ठीक है, इन्हें बेस्ट कह सकते हैं पाकिस्तान साइड ज्यादा पसंद था, तो आपको याद रखना है लाहौर। लाहौर जो वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है, लखनऊ, कोलकाता, चित्तौड़गढ़ सभी भारत में पड़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। पहली राजधानी क्या थी दिल्ली की? लाहौर थी। क्वेश्चन नंबर बीस है, गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है? अब ये क्वेश्चन इसलिए इंपॉर्टेंट है, इल्तुतमिश ने गुलाम वंश की स्थापना करी, उसके बाद आपका शासक में कौन आया? इल्तुतमिश शासक में आया। इल्तुतमिश जो था ये क्या था? कुतुबुद्दीन ऐबक का ही दास था, ठीक है, कुतुबुद्दीन ऐबक का ही दास था। तो कुतुबुद्दीन ऐबक पहले दास था, उसका दास क्या कौन था? इल्तुतमिश था। तो गुलामों का गुलाम या फिर दासों का दास किसे कहा जाता है? इल्तुतमिश को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कुतुब मीनार का निर्माण कार्य किसने पूरा करवाया था? अब यहां से दो क्वेश्चन आपके बनके आते हैं। इल्तुतमिश की शुरुआत किसने करवाई थी? तो इल्तुतमिश जो है ये किसने बनवाना शुरू करवाई थी, ठीक है, शुरू किसने करवाई थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने, ठीक है, ऐबक ने इसकी शुरुआत करवाई थी और इसे पूरा किसने करवाया, ठीक है, पूरा किसने करवाया था? इल्तुतमिश ने। तो इल्तुतमिश ने जो, ठीक है, इल्तुतमिश इल्तुतमिश ने जो है कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया था। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लाख बख्श किसे कहा जाता है? लाख बख्श किसे कहा जाता है? Lakh Bakhsh called it which ruler was? Qutubuddin Aibak, Mohammad Ghori, Iltutmish या फिर बलबन। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, इल्तुतमिश को लाख बख्श कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया था। अढ़ाई दिन का झोपड़े का निर्माण जो है किस शासक ने करवाया था? अब अढ़ाई दिन का झोपड़ा यह मुस्लिम से आपका संबंधित रहेगा, तो मुस्लिम शासक ही आपका रहेगा, तो सही आंसर क्या रहेगा? अढ़ाई दिन झोपड़े का निर्माण जो है इल्तुतमिश ने करवाया था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। और अब तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, टेलीग्राम जो ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, पीडीएफ पूरी वहीं मिलेगी। ख्वाजा मुईद्दीन चिश्ती की दरगाह स्थित है। ख्वाजा मुईद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है ये कहां पर स्थित है? उससे पहले आपको बता देता हूं कि आपका अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो है कहां पर स्थित है? अजमेर में स्थित है, ठीक है, अजमेर में स्थित है। तो जल्दी से बताइए ख्वाजा मुईद्दीन चिश्ती की दरगाह कहां पर स्थित है? इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हुई थी। यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु जो है कैसे हुई थी?
चौगान खेलते हुए, युद्ध के समय, रोग से या इनमें से कोई नहीं। आप सिंपल सी तरीके से बता देता हूँ, चौगान खेलते हुए इसकी मृत्यु हुई थी, तो कैसे याद रख सकते हो? एबक जो था, ठीक है, एबक जो था आपको पता है पोलो होता है, ऐसे घोड़ा करके, ठीक है, घोड़े पर बैठ के एक सोटी पकड़ते हैं और एक गेंद आपकी होती है उसे मारते हैं, ठीक है। उसे मार रहा था तो घोड़े के टांग में उसने, ठीक है, वो सोटी मार दी, तो घोड़ा जो था गुस्सा कर गया, घोड़े ने उसे नीचे गिरा दिया, ठीक है, नीचे गिरा दिया तो उसी पर उसकी मृत्यु हो गई। बस मैं बता रहा हूँ, ठीक है, बाकी आपको याद रख लेना है। चौगान खेलते, ठीक है, डंडे से खेल रहा था तो डंडे, चोर से डंडे से उसने, ठीक है, किसे मारा, घोड़े को मारा, तो घोड़े ने उसे क्या करा, घोड़े ने उसे नीचे गिरा दिया, उसी कारण उसकी मृत्यु हो गई। तो किसके कारण हुई थी? चौगान खेलते उसकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है, कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहां पर स्थित है? क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कुतुबुद्दीन ऐबक का मकबरा कहां पर स्थित है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, कहां पर है? लाहौर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सताइस है, गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। जो गुलाम वंश है इसके एक्चुअल फाउंडर किसे माना जाता है? तो इल्तुतमिश को माना जाता है, क्योंकि गुलाम का गुलाम कौन था? इल्तुतमिश था। तो इल्तुतमिश जो है, इल्तुतमिश के बाद जो है गुलाम वंश जो था किसमें आया था? पावर में आया था। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, इक्ता प्रथा की शुरुआत किसने करी थी? इक्ता सिस्टम जो है ये किसने स्टार्ट करवाया था? क्वेश्चन करवा चुका हूं, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, इल्तुतमिश ने जो है इक्ता प्रथा की शुरुआत करवाई थी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, शुद्ध अरबी सिक्के किसने चलाए थे? शुद्ध अरबी सिक्के जो थे किसने चलवाए थे? तो इल्तुतमिश ने जो है शुद्ध अरबी सिक्के चलवाए थे। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, चांदी का टका और तांबे का जीतल नामक सिक्के किसने चलाए थे? या क्वेश्चन पूछता है चांदी का टका किस शासक ने चलाया था, तांबे का जीतल किस शासक ने चलाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, मोहम्मद गौरी, इल्तुतमिश, गयासुद्दीन बलबन या इनमें से कोई नहीं। बिल्कुल से ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, इल्तुतमिश ने जो है चांदी का टका और तांबे का जीतल नामक सिक्के चलवाए। नंबर एक है, कौन सा विटामिन मानव मूत्र से उत्सर्जित होता है? कौन सा विटामिन मानव मूत्र से उत्सर्जित होता है? Vitamin A, vitamin C, vitamin D या vitamin K. Option number B बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, विटामिन सी जो होता है ये आपका मूत्र से उत्सर्जित होता है। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व होता है। अब मूत्र की बात करते हो तो मूत्र में बता दूं, मूत्र में विटामिन बी भी आपका पाया जाता है, पर कुछ मात्रा में पाया जाता है, सी अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो क्वेश्चन इसलिए पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर दो है, मानव शरीर में प्रचुर मात्रा में पाए जाने वाला तत्व होता है लोहा, aluminium, oxygen, carbon dioxide. Question important है, जल्दी से बताइए सही आंसर क्या रहेगा। ह्यूमन बॉडी में कौन सा एलिमेंट जो है सबसे अधिक पाया जाता है? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, ऑक्सीजन जो होती है ये सबसे अधिक पाई जाती है मानव शरीर में। तत्व की बात हो रही है, याद रखें तत्व की बात हो रही है, अगर धातु की बात होती तो धातु में आपका लोहा जो है, ठीक है, लोहा जो है सही आंसर रहता। अब क्वेश्चन नंबर तीन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन है, मूत्र का पीएच मान होता है, what is the value of urine. अब इंग्लिश में मेरे ख्याल से मूत्र को क्या कहते हैं, बाकी आप चेक कर सकते हैं। मूत्र का पीएच मान कितना होता है, तो लगभग जो आपके छह के करीब होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। कोई भी क्वेश्चन गलत रहता है, गलत बता देता हूं तो आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने है, मनुष्य के हृदय के किस भाग में, यहां रख लें, किस भाग में शुद्ध रक्त पाया जाता है? In which part of the human heart is pure blood found? बाया अलिंद, दाया निलय, दाया अलिंद या फिर बाया निलय। यहां से आपको मैं क्लियरली बता देता हूं, यहां से आपको डाउट नहीं रहेगा। तो ये रहा आपका हार्ट, ठीक है, इसे मैं ऐड कर लेता हूं। तो आपको जो है यहां से आपके एग्जाम में समझने के लिए, ठीक है, यहाँ से थोड़ा सा आपको क्लियर हो जाएगा, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, तो यहाँ ध्यान से देखोगे, ठीक है, ये आपके बायां लिंद, दायां लिंद, दायां नील और बायां नीले, जो आपके नीले होते हैं निचले साइड होते हैं और जो अलिंद होते हैं ऊपरले साइड होते हैं, और शुद्ध रक्त जो आपका होता है ऊपर की साइड पाया जाता है, किसमें, अलिंद में पाया जाता है, तो बाएं अलिंद में, ठीक है। क्या ऑप्शन, क्या ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा? बायां अलिंद में, बायां अलिंद में आपका शुद्ध रक्त पाया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने है, मूत्र का रंग हल्का पीला होता है। जो मानव मूत्र होता है इसका रंग जो है हल्का पीला, लाइट येलो किस कारण होता है? ऑक्सीजन के कारण, नाइट्रोजन के कारण, यूरोक्रोम के कारण या इनमें से कोई नहीं। मानव मूत्र का रंग हल्का पीला किसके कारण होता है? यूरोक्रोम के कारण होता है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने है, रक्त के प्रवाह को रोकने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? रक्त के प्रवाह को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? Ferric chloride, sodium chloride, nitrogen chloride या इनमें से कोई नहीं। रक्त के प्रवाह को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? फेरिक क्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। और याद रखें क्वेश्चन मैक्सिमम गलत कब होते हैं, ठीक है, मेरे क्वेश्चन जब भी गलत होते हैं मैं जब जो है आपको जल्दी से पढ़ाना शुरू कर दूं, ठीक है, क्वेश्चन जल्दी जल्दी पढ़ना शुरू कर दूं, पर क्वेश्चन का मुझे आंसर याद होता है, ठीक है, आंसर याद होते हैं, ठीक है, आंसर याद होते हैं, गलती गलती मैं बोल कुछ देता हूँ और आंसर ठीक कुछ और करता हूँ, तो याद रखें मैं तभी आपको बोलता हूँ क्वेश्चन धीरे पढ़ो, ध्यान से पढ़ो, समझ आपको आना चाहिए, फिर कंफ्यूजन क्वेश्चन में हो जाती है। तो मेंढक के हृदय में कितने भाग होते हैं? इसमें कितने कोष्ठ होते हैं? मेंढक के हृदय में तीन कोष्ठ आपके तीन भाग पाए जाते हैं। जिस तरह आपका बायां लिंद, दायां लिंद, बायां नीले, दायां लिंद, ये चार भाग आपकी किसमें होते हैं? मनुष्य में होते हैं। इसी प्रकार जो है तीन भाग पाए जाते हैं मेंढक में। क्वेश्चन नंबर आठ है, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है। What is the normal body temperature? अठानवे पॉइंट छह डिग्री फारेनहाइट, सैंतीस डिग्री सेल्सियस, तीन सौ दस केल्विन या यह सभी। Option number A, option number B, option number C, ये सभी आपके क्या रहेंगे? सही रहेंगे। फारेनहाइट में आपका कितना होता है? अठानवे पॉइंट छह होता है, सेल्सियस में सैंतीस होता है, केल्विन में तीन सौ दस आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? मनुष्य में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है? What is the number of chromosome in human body? छियालीस, तेईस जोड़े, ए बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। मुख्य रूप से आपके छियालीस पाए जाते हैं, तो छियालीस को आप जोड़ों में करोगे तो कितने हो जाएंगे? तेईस जोड़े आपके हो जाएंगे, यानी ए और बी दोनों आपका, यानी ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, मनुष्य में मरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मनुष्य में मरुदंड में से, ठीक है, मनुष्य के मरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं आपकी निकलती हैं? स्पाइनल कॉर्ड आपकी बात हो रही है, यानी रीढ़ की हड्डी, जो रीढ़ की हड्डी होती है आपकी, इसमें कितने जोड़ी तंत्रिकाएं आपकी पाए जाती हैं? तेईस, बत्तीस, इकतीस या फिर चालीस। तो मनुष्य के मरुदंड या फिर स्पाइनल कॉर्ड में आपकी इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, गुणसूत्र क्रोमोसोम की खोज किसने करी थी? ठीक है, गुणसूत्र या क्रोमोसोम की खोज है किसने करी थी? ऑप्शन आपके लैंड स्पिनर या लैंड स्पिनर आप लिख सकते हो, वॉल्टेयर, वाटसन या फिर रॉबर्ट रॉबर्ट हुक द्वारा।
गुणसूत्र या क्रोमोसोम की खोज किसने करी थी? वॉल्टेयर ने जो है ऑप्शन नंबर बी वॉल्टेयर ने गुणसूत्र या फिर क्रोमोसोम की खोज करी थी। क्वेश्चन नंबर बारह है, तंत्रिका तंत्र की इकाई होती है। क्वेश्चन आपका बता दूं पिछले साल पूछा जा चुका है, अब नवंबर में या फिर आपके फरवरी मंथ में पूछा गया था, याद नहीं है। तंत्रिका तंत्र की इकाई होती है। What is the unit of the nervous system? तो न्यूरॉन इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। न्यूरॉन जो होती है ये तंत्रिका तंत्र यानी नर्वस सिस्टम की यूनिट होती है। चलिए आपको बताना है नेफ्रॉन जो होती है ये किसकी यूनिट होती है, ठीक है, नेफ्रॉन जो होती है किसकी एसआई यूनिट आपकी होती है। जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सबसे छोटी कोशिका होती है, which is the smallest cell. यहां पर बात हो रही है आपके मानव शरीर की, शरीर की मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा जो होती है सबसे छोटी कोशिका होती है मानव शरीर की। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The study of cells are called it. जो आपके कोशिका होते हैं, सेल होते हैं, इसके अध्ययन को क्या कहा जाता है? साइको साइटोलॉजी, साइटोलॉजी कहा जाता है। आप ऑप्शन नंबर बी में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, सी आपका पता, ठीक है, साइटोलॉजी। साइटोलॉजी जो होता है ये कोशिकाओं का अध्ययन कहलाता है और एस मैंने खुद ही डाला हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए जो है बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, कोशिका शब्द का निर्माण हुआ था, यानी कोशिका शब्द जो है ये किस वैज्ञानिक ने दिया था? लेंस लैंड स्पिनर, वॉल्टेयर द्वारा, वॉटसन द्वारा या फिर रॉबर्ट हुक द्वारा। कोशिका शब्द जो है इसकी खोज किसने करी थी? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। रॉबर्ट हुक ने जो है कोशिका शब्द का निर्माण मेरे ख्याल से सोलह सौ चौसठ या फिर सोलह सौ पैंसठ में किया था। क्वेश्चन नंबर सोलह है, दूध में पाए जाने वाला शर्करा होता है, which is the sugar found in milk, lactose, fructose, A B दोनों या इनमें से कोई नहीं। कौन सा शर्करा दूध में पाया जाता है? ऑप्शन नंबर ए लैक्टोज जो होता है आपका दूध में पाए जाने वाला शर्करा होता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, टमाटर में लाल रंग, सही कर लें यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंटिंग है, लाल रंग का कारण होता है। जो टमाटर होता है इस तरह से आपका टमाटर होता है, ये पूरा लाल होता है, ठीक है, बाकी मुझे इतनी अच्छी ड्राइंग नहीं आती। ये पूरा लाल जो होता है ये लाल किस कारण इसका लाल रंग आपका होता है? कुरकुमीन के कारण, लाइकोपीन के कारण, लैक्टोज के कारण या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, लाइकोपिन। लाइकोपिन द्वारा जो है या लाइकोपिन के कारण जो है टमाटर का रंग लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अदरक तथा आलू के खाने योग्य भाग होता है। जो आपका अदरक आ गया, अदरक इस तरह से आपका होता है, ठीक है, इस तरह से आपका होता है, बाकी आलू तो आपको होता है गोल मटोल होता है। तो आलू और आपका अदरक, इसका खाने योग्य भाग कौन सा होता है? पुष्पक्रम, फल भित्ति, तना या फिर मध्य भित्ति। तो तना यानी स्टम, स्टम अब इंग्लिश में स्टम ही कहते हैं, मुझे नहीं पता ज्यादा, स्टम या फिर अदरक, माफ करिए स्टम जो होता है अदरक और आलू के खाने योग्य भाग होता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस इंपॉर्टेंट है, हल्दी में पीला रंग का कारण होता है। जो आपकी हल्दी होती है इसमें येलो कलर जो होता है किसके कारण होता है? कुरकुमिन, ठीक है, कुरकुमिन के कारण, लाइकोपिन के कारण, लैक्टोज के कारण या इनमें से कोई नहीं।
ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। कुरकुमीन के कारण जो है हल्दी का रंग पीला होता है। लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन अब थोड़ा इंपॉर्टेंट नहीं है पर पिछले कुछ सालों में पूछा जा चुका है। कपड़ा सुखाने तथा दूध से मक्खन निकालने वाली मशीनों कार्य करती है, किस सिद्धांत पर कार्य करती हैं? दूध निकालने वाली और कपड़े धोने वाली, विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर, अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर, एवी दोनों या इनमें से कोई नहीं। कपड़ा सुखाने और दूध वाली जो मशीनें होती हैं ये अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करती है। ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। बाकी पहले क्वेश्चन से क्वेश्चन नंबर एक आपके सामने है, गंगा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदानी क्षेत्र में होता है। गंगा की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम जो है कहां से होता है? मैदानी क्षेत्र से होता है। यमुना, गोदावरी, ब्रह्मपुत्र या फिर गोमती। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। गोमती नदी जो है एकमात्र सहायक नदी है गंगा की जिसका उद्गम जो है कहां से होता है? मैदानी क्षेत्र से होता है। और मैक्सिमम जितनी भी गंगा की सहायक नदियां उनका उद्गम जो है पहाड़ी क्षेत्र से होता है। क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है, गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? गंगा नदी की सबसे लार्जेस्ट ट्रिब्यूटरी रिवर आपसे पूछी हुई है गंगा की कौन सी है? गोदावरी, ब्रह्मपुत्र, यमुना या फिर सरस्वती। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन इंपॉर्टेंट है, यमुना नदी का उद्गम होता है, जो यमुना रिवर है इसका उद्गम कहां से होता है? अमरकंटक से, यमुनोत्री से, कैलाश पर्वत या इनमें से कोई नहीं। गंगा की सहायक नदी यमुना का उद्गम जो है कहां से होता है? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, यमुनोत्री। बंदर पूंछ याद रख ले, बंदर पूंछ, बंदर पूंछ यमुनोत्री से जो है यमुना नदी का उद्गम होता है। क्वेश्चन नंबर चार है, सोन नदी का उद्गम होता है। सोन नदी का उद्गम कहां से होता है? अमरकंटक, यमुनोत्री, कैलाश पर्वत या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, सोन नदी का उद्गम जो है अमरकंटक से होता है। क्वेश्चन नंबर पांच है, भारत की ऐसी कौन सी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती? अब डेल्टा नहीं बनाती, डेल्टा नहीं बनाती उन नदियों को क्या कहा जाता है? जवारनंद मुख कहा जाता है। जो नदियां डेल्टा नहीं बनाती उन नदियां को जवारनंद मुख कहा जाता है, या फिर इन्हें जो है एस्चुअरी, एस्चुअरी भी कहा जाता है। तो दोनों आप याद रख सकते हो, कौन सी नदियां जो है ये आपकी डेल्टा नहीं बनाती? गंगा और यमुना, ब्रह्मपुत्र और यमुना, नर्मदा और ताप्ती, या फिर ताप्ती और ब्रह्मपुत्र। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा, नर्मदा और ताप्ती एकमात्र ऐसी नदियां हैं भारत की जो डेल्टा नहीं बनाती। मुख्य कारण क्या है? इस तरह से आपका भारत का मैप है, ठीक है, इस तरह से भारत का मैप है, जो मैक्सिमम नदियां ये बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं, आपकी नर्मदा और ताप्ती जो है एकमात्र नदियां जो है किस कहां पर गिरती हैं? अरब सागर में जाकर गिरती हैं, तो इसलिए यह जो है आपकी डेल्टा नहीं बनाती। क्वेश्चन नंबर छह है, भारत में सबसे बड़ी नदी मुख किस नदी के मुख पर है? भारत का सबसे बड़ा नदी मुख जो है ये किस नदी के मुख पर है? गोदावरी, कृष्णा, भागीरथी या फिर हुगली।
भारत में सबसे बड़ा नदी मुख जो है किस नदी के मुख पर है? हुगली नदी के मुख पर है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली स्थित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप जो है ये माजुली है, ये किस नदी पर स्थित है? मैक्स में आपका पड़ता कहां पर है? असम राज्य में पड़ता है। ये कौन सी नदी पर स्थित है? गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र, यमुना या इनमें से कोई नहीं। विश्व का एकमात्र नदी द्वीप माजुली जो है आपका किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है? By which name of the Brahmaputra नाम इज तिब्बत. तिब्बत में ब्रह्मपुत्र को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए सांगपो इसका सही आंसर रहेगा। याद रखें तिब्बत में सांगपो नाम के नाम से जाना जाता है और अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में इसे जो है दिहांग के नाम से जाना जाता है और असम में ब्रह्मपुत्र को असम के नाम से जाना जाता है और बांग्लादेश में इसे किस नाम से जाना जाता है? बांग्लादेश में इसे यमुना के नाम से जाना जाता है। तो सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तिब्बत में सांगपो, तुहांग अरुणाचल प्रदेश में, ब्रह्मपुत्र असम में और यमुना जो है बांग्लादेश में जाना जाता है ब्रह्मपुत्र को। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? आपके लिए क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताइए, सबसे बड़ा डेल्टा जो है कौन सी नदी बनाती है? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो सुंदरबन डेल्टा जो है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां पर इंपॉर्टेंट है, कौन सी नदियां मिलकर सुंदरबन डेल्टा बनाती है? यानी विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है कौन सी नदियां मिलकर बनाती है? गंगा और सरस्वती, गंगा और यमुना, सतलुज और गंगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां जो है ये आपस में मिलकर विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा बनाती हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, डेल्टा की आकृति होती है। जो डेल्टा होता है ये किस शेप में पाया जाता है? वर्गाकार, त्रिभुजा, आयताकार या इनमें से कोई नहीं। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा या फिर डेल्टा जो होता है ये किस आकार में पाया जाता है? त्रिभुजा आकार में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, इनमें से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? इनमें से कौन सी भारत की नदियां डेल्टा नहीं बनाती? ऑप्शन आपके कावेरी, गंगा, महानदी या इनमें से कोई नहीं। तो बात करें कावेरी, गंगा और महानदी की, सभी नदियां जो है क्या बनाती हैं? डेल्टा आपकी बनाती है। नन ऑफ दिस का सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, सिंधु नदी का उद्गम होता है। जो इंडो रिवर है इसका उद्गम कहां से होता है? कैलाश पर्वत, तिब्बत, अमरकंटक की पहाड़ियां या फिर मणिमहेश या इनमें से कोई नहीं। सिंधु नदी का उद्गम कहां से होता है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। कैलाश पर्वत, तिब्बत, मानसरोवर झील के पास जो है सिंधु नदी का उद्गम होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता हुआ था। भारत और पाकिस्तान के बीच जो है सिंधु जल समझौता कब हुआ था? छियासठ में, सत्तर में, साठ में या फिर छिहत्तर में? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। 1960 में जो है भारत और पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता हुआ था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, तुलबुल परियोजना स्थित है। Where is the Tulbul project located? ये कहां पर स्थित है?
आपका साथ में पूछ ले अगर उरी उरी प्रयोग परियोजना या फिर तुलबुल परियोजना, ठीक है, ये दोनों आपकी कहां पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर बनाई गई है? जो तुलबुल प्रोजेक्ट है ये किस राइवर पर बनाया गया है? चिनाब, सिंधु, झेलम या इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। जो आपका झेलम नदी है इस पर आपका तुलबुल परियोजना बनाई गई है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, सतलुज नदी का उद्गम होता है। सतलुज नदी का उद्गम कहां से होता है? ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। यहां थोड़ा सा सही कर ले, ठीक है, तिब्बत में होता है। तिब्बत में कहां से? मानसरोवर झील के पास, ठीक है, तिब्बत कैलाश पर्वत, कैलाश पर्वत के पास है मानसरोवर झील, वहां पर आपका राक्षस ताल पाया जाता है, ठीक है, राक्षस ताल के पास जो है सतलुज नदी का उद्गम होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, नर्मदा नदी का उद्गम कहां से होता है? अब बता दूं आपको यहां से कुछ क्वेश्चन सेम देखने को मिलेंगे, पर आपकी क्लास वाइज स्टार्ट हो रही है तो क्लास में आपको ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो नर्मदा नदी का उद्गम कहां से होता है? मैकाल पर्वत अमरकंटक से, मैकाल पर्वत अमरकंटक से नर्मदा नदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोदावरी नदी का उद्गम होता है। जो गोदावरी नदी है इसका उद्गम कहां से होता है? तो नासिक महाराष्ट्र से जो है गोदावरी नदी का उद्गम होता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण गंगा कहा जाता है। ओल्ड गंगा या फिर दक्षिण गंगा, साउथ गंगा किसे कहा जाता है? नर्मदा, ताप्ती, गोदावरी या फिर Yamuna. Option number C Godavari इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। कावेरी नदी का उद्गम कहां से होता है? कावेरी नदी का उद्गम कहां से होता है? तो कर्नाटक में कहां से? ब्रह्मगिरी पहाड़ियां, कर्नाटक में ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से कावेरी नदी का उद्गम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत की गंगा कहलाती है। गंगा ऑफ साउथ किसे कहा जाता है? दक्षिण भारत की गंगा किस नदी को कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए कावेरी इसका बिल्कुल सही आंसर आपका रहेगा। अब याद रखें, दक्षिण भारत की गंगा, दक्षिण की गंगा और वृद्ध गंगा, दक्षिण गंगा, वृद्ध गंगा, कावेरी और दक्षिण भारत की गंगा, माफ करें, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी होगा, वृद्ध गंगा और दक्षिण गंगा गोदावरी आपका होगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, कृष्णा नदी का उद्गम होता है। जो कृष्णा नदी है इसका उद्गम कहां से होता है? तो महाराष्ट्र में महाबलेश्वर, महाबलेश्वर महाराष्ट्र जो है कृष्णा नदी का उद्गम होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लूनी नदी निकलती है। जो लूनी नदी है ये कहां से आपकी निकलती है, यानी कहां से इसका उद्गम होता है? अरावली पर्वत, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। अरावली पर्वत से है लूनी नदी का उद्गम होता है। अब क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है, हरिद्वार, वाराणसी, पटना किस नदी के तट पर स्थित है? हरिद्वार, वाराणसी और पटना जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? गंगा नदी पर स्थित। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली, आगरा, यमुना किस नदी के तट पर स्थित है? दिल्ली, आगरा, मथुरा जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? यमुना, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, हैदराबाद शहर स्थित है। जो हैदराबाद सिटी है ये किस राइवर पर लोकेटेड है?
ऑप्शन नंबर डी मूसी नदी पर स्थित है हैदराबाद। ऑप्शन नंबर 26 है श्रीनगर शहर स्थित है। जो श्रीनगर शहर है ये किस नदी के तट पर स्थित है? और श्रीनगर शहर किसने बसाया था? अशोक ने जो है श्रीनगर शहर की स्थापना करी थी। और ये आपका किस है? झेलम नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर सताइस है लखनऊ किस नदी के तट पर स्थित है? Lucknow is located on which bank river? जल्दी से बताइए लखनऊ जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन नंबर बी गोदावरी इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है उज्जैन शहर किस नदी के तट पर स्थित है? उज्जैन शहर जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी क्षिप्रा नदी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस है अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? अयोध्या जो है ये किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी सरयू इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। लास्ट क्वेश्चन है कटक किस नदी के तट पर स्थित है? अब कटक स्थित कहां पर है? कटक ओडिशा में स्थित है, तो ये किस नदी के तट पर स्थित है? कटक जो है ये आपका महानदी, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका रहेगा। अब दो एक या दो ना ऐसे याद रख ले, जमशेदपुर स्वर्णरेखा, सूरत जो है, ठीक है, सूरत पूछा जाता है तो सूरत जो है किस नदी के तट पर स्थित है? सूरत जो है ये ताप्ती नदी के तट पर स्थित है। फिर आपका पणजी पूछ ले, ठीक है, तो पणजी जो है आपका किस नदी के तट पर स्थित है? पणजी आपकी मांडवी नदी के तट पर स्थित है। फिर आपका और नहीं पूछता, बस इतने ही आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है।